आज हम यूपी बिहार के हर घर में बनने वाली आलू परवल के सब्जी की रेसिपी शेयर करेंगे, जो बिल्कुल देसी और गांव के स्टाइल में बनेंगे। यूपी के एक रोड साइड छोटे से होटल में मैंने इस सब्जी को खाया था। बहुत ही सिंपल तरीके से बना था, लेकिन मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया था। तो इस तरीके से मैं बीच-बीच में बनाया करती हूँ और मेरे घर में सबको बहुत पसंद है। तो मैंने सोचा ये रेसिपी आप सबके साथ भी शेयर करूँ। ये सब्जी बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाते हैं। प्रेशर कुकर में बनाएंगे आज के आलू परवल की सब्जी, तो आपको पसंद ज़रूर आएंगे। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो hello everyone, welcome to Love Kitchen. Love Kitchen की रेसिपीज़ अगर आपको अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करने की रिक्वेस्ट रहा। तो आलू परवल सब्जी बनाने के लिए यहाँ पे हमने परवल ले लिया है आधा किलो। तो यहाँ पे हमने परवल भी ले लिया है देसी परवल, यानी कि आप देख सकते हो छोटे-छोटे साइज के हैं। कुछ-कुछ परवल ऐसे हैं जिसका बीज काफ़ी हार्ड हो चुके हैं। मुझे इस तरीके से पसंद है, आपको नहीं पसंद है तो नरम परवल ले सकते हो। तो और ले लिया है बड़े साइज का दो अनियन कटी हुई, ले लिया है मीडियम साइज के तीन आलू, स्वाद अनुसार हरी मिर्च ले लिया है। मसाला तैयार करेंगे, आधा इंच अदरक ले लिया है, लहसुन के कलियाँ लिया है दस से बारह, स्वाद अनुसार हरी मिर्च लिया है, दालचीनी के टुकड़ा तीन छोटी इलायची और एक बड़ी इलायची की आधा हमने कर लिया है। थोड़ा सा हमने पानी डाला है और मसाला को अच्छे से पीस लिया है। तो चलिए प्रेशर कुकर में थोड़ा सा सरसों का तेल डाला, गरम होते ही एक चम्मच जीरा डाल दिया है। अब आलू, प्याज और परवल जो हमने काट के प्लेट में रखा था वो सारे एक साथ में ही डाल देंगे। प्रेशर कुकर में बना रही हूँ जिससे कि जल्दी बन जाए। ये भगोना में या फिर कढ़ाई में भी बना सकते हो इस तरीके से। अब डाल दे रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर अच्छे कलर के लिए, एक चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटे चम्मच डाल दिया है धनिया पाउडर। अब फिर से मिला देंगे और कुछ देर तक तीन से चार मिनट जितना अच्छे से fry कर लेंगे, जिससे कि जो प्याज, आलू और परवल है वो थोड़े से fry हो जाए, जिससे भुने हुए सब्जी के स्वाद आएंगे और सब्जी फीके बिल्कुल भी नहीं बनेंगे। अब तीन से चार मिनट हो जाने के बाद अब जो हमने मिक्सर जार में मसाला तैयार कर लिया था वो वाले मसाले भी डाल देंगे इसके ऊपर से। साथ में डाल दिया है एक मीडियम साइज के टमाटर कटी हुई, मिलाएंगे और दो से ढाई मिनट जितना और भून लेंगे। अगर सूखा सब्जी पसंद करते हो तो इस टाइम आधा कप पानी डाल के ढक्कन बंद करके एक सीटी लगा लीजिए, क्योंकि हम थोड़े से तरी वाली यानी कि हल्के से पतली ग्रेवी वाली सब्जी बनाएंगे। बहुत ही अच्छे से भून चुके हैं, अच्छा खुशबू आ रहे हैं। तो इस टाइम हम डालेंगे इस सब्जी में जो मेन इम्पॉर्टेंट है वो है सब्जी मसाला।
तो एक चम्मच हम डाल देंगे सब्जी मसाला। फ्रेंड्स, अगर सब्जी मसाला ना हो या फिर नहीं डालना चाहते हो उस वक्त मैगी मसाला आप डाल सकते हो एक चम्मच भर के। अब बस ऊपर से हम पानी डालेंगे, करीब आधा लीटर जितना हमने पानी डाल दिया है। एक बार अच्छे से मिला देंगे। जब भी प्रेशर कुकर में सब्जी कोई भी बनाए तो पानी उतना डालना होता है जितना हमें ग्रेवी चाहिए, उससे हल्का सा ज़्यादा, क्योंकि प्रेशर कुकर के ढक्कन बंद करने से ज़्यादा ग्रेवी उसके कम नहीं होते हैं। तो इस टाइम हमने फ्लेम को बिल्कुल हाई कर दिया है। अब ढक्कन बंद करेंगे और सिर्फ एक सीटी लगा लेंगे, क्योंकि जो हमने परवल और आलू काटा है वो बिल्कुल छोटे-छोटे साइज के हैं। एक सीटी बिल्कुल परफेक्ट है। एक सीटी लगने के बाद फ्लेम को ऑफ कर दिया है। ढक्कन अब खोलने के बाद फिर से फ्लेम को ऑन कर दिया है। अगर आपको लगे कि सब्जी बहुत ज़्यादा पतली दिख रहे हैं तो उस टाइम आप आलू को मैश कर सकते हो। लास्ट में कटी हुई धनिया की पत्ती हमने डाला है, मिक्स्ड करेंगे और आधा सेकंड जितना और हमने पका लिया है। ये सब्जी हमारे बिल्कुल पक के तैयार है। फ्रेंड्स, ये सब्जी जब थोड़े से ठंडे होते हैं थोड़े से और गाढ़ेपन में आ जाते हैं। इस तरीके से गर्मा गर्म स्वादिष्ट आलू परवल की सब्जी होना, इसके साथ पूरी रोटी और चावल सब कुछ अच्छा लगता है, लेकिन पूरी के साथ ट्राई करके ज़रूर देखना, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। जैसे ही सब्जी थोड़े से ठंडे हो चुके हैं, अब देख सकते हो कितना गाढ़ेपन में आ चुके हैं और देखने में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। सब्जी को काटना लेके मसाला तैयार करना तक 15 से 20 मिनट से ज़्यादा सब्जी बनाने में बिल्कुल ही टाइम नहीं लगा है। फ्रेंड्स, यकीन ना आए तो आप इस तरीके से बना के ज़रूर देखिएगा, बहुत टेस्टी है। रोज़ाना खाने के लिए ये सब्जी बहुत ही परफेक्ट है, क्योंकि डेली बहुत ज़्यादा रिच खाना अच्छा भी नहीं लगता है और वो हेल्थ के लिए अच्छे भी नहीं होते हैं। तो इस तरीके से यूपी और बिहार के स्टाइल के आलू परवल के सब्जी आप भी अपने घर पे बना के खाइए और इन्जॉय करिए। आज के सब्जी बनाने का तरीका आपको कैसा लगा है मुझे बताइएगा कमेंट करके। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर से कर देना। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तुरंत कर लीजिएगा, जिससे आपको रोज़ाना मिलते रहेंगे हेल्दी, टेस्टी और यूनिक रेसिपीज़। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली रेसिपी में। Tata, bye bye, take care.